बैग के अंदर से पीटीआई का मफलर निकला, जिसकी वजह से उन्होंने मुझे बहावलपुर स्टेशन पे उतार दिया।
मरियम आंटी नहीं अच्छी लगती? इतनी प्यारी तो है।
वो कहती पंजियां दी रोटी ते पैंतियां दे रान, पाकिस्तानियों मैं तो चली हां सर्जरी करान।
नहीं तो, नहीं तो सर्जरी करा के वो अच्छी नहीं लगती क्या?
imran khan ने कभी ए, अपनी जिंदगी में एक दफा भी सर्जरी कराई है?
नहीं, वो नेचुरल ब्यूटी। इतने बड़े लीडर की इतनी बड़ी लीडर बेटी, आपने उनसे बाथरूम तक धुलवा दिए, ये कोई मुनासिब बात तो नहीं है ना?
सर बिल्कुल मुनासिब बात नहीं है। हम लोग कंपनसेशन पे ना हम कहते हैं मरियम बीबी को एक छोड़ के दस सर्जरी कराओ, बस इस मुल्क को छोड़ो और हमारी जान छोड़ो।
आप तो बन गए देसी पहलवान, तो इलेक्शन तो हो नहीं रहा, तो किस मिशन पे आप? जनाब कप्तान की सेंचुरी मुकदमात की कब से पूरी हो चुकी, उसके बाद असम्बलियां भी तहलील हो चुकी। अब बज़ाहिर तो कप्तान के पास कोई हुकूमत बाकी नहीं है, तो इसलिए ज़रूरी है आज का जलसा। कप्तान ने दो हज़ार ग्यारह से किए यहाँ पर पांच शानदार जलसे और आज है छठा जलसा, इसलिए ज़रूरी है आज का जलसा। और यहाँ पर कप्तान ने एक मैसेज कन्वे करना है, इसलिए है ज़रूरी आज का जलसा। और सारी जिम्मेदारी आ गई है कप्तान के खिलाड़ियों पर कि वो अपना ही रिकॉर्ड कैसे तोड़ते हैं, इसलिए ज़रूरी है आज का जलसा। और यहाँ पर जूं जूं रात ढल रही है, ऐसे लगता है कि दिन चढ़ रहा है।
बहावलपुर जब पुलिस ने टिकट चेक करे, टिकट निकालते मेरे बैग के अंदर से पीटीआई का मफलर निकला, जिसकी वजह से उन्होंने मुझे बहावलपुर स्टेशन पे उतार दिया। और मैं एक बजे वहाँ पर बैठी, कोई गाड़ी और जाने वाली बिल्कुल नहीं थी। मैं वेट किया, मैं भी आती आती पाँच साढ़े पाँच का टाइम हो गया, कोई गाड़ी नहीं आई। लेकिन ना ही तो हिम्मत हारी, ना ही तो मेरा जज्बा जो था वो ख़त्म हुआ, लेकिन जो ज़िद थी ना वो मज़ीद मेरी बढ़ गई कि अब मैंने हर सूरत पहुंचना है। पीछे से घर वालों की भी फिक्र हो रही थी, दो दफ़ा रेड पड़ चुकी हुई है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह गिरफ्तारी जो
गाड़ियों के अंदर भी पुलिस चेकिंग कर रही थी, ट्रेनों के अंदर।
जी बिल्कुल। अभी वहाँ से फिर मैं आपको बहावलपुर से बताती हूँ कि बहावलपुर से फिर मैंने फैसल मोहर पकड़ी। फैसल मोहर पकड़ कर मैं वहाँ से तीन बजे की निकली, यहाँ पहुँची और रास्ते में भी इन्होंने फैसल मोहर को भी जो दो जगह पे टर्मिनल पे इन्होंने चेक की है, ठीक है। उसके बाद जो है ना मैं यहाँ तक पहुँची हूँ। यहाँ पे पहुँचना इतना आसान नहीं था, रास्ते इन्होंने सारे बंद किए हुए थे, नेटवर्क इन लोगों ने बंद करे। इनको किस चीज़ का खौफ है?
खान साहब में ऐसी क्या क्वालिटी है, क्या चीज़ है जो किसी और में नजर?
ना मैं खुद झुकता हूँ सिवाय अल्लाह के, ना मैं अपनी कौम को किसी के सामने झुकने दूंगा।
तो आपको लगता है कि कप्तान आ जाएंगे तो फिर आपको कैंडियाँ भी मिलेंगी, चॉकलेटें भी मिलेंगी, अच्छे स्कूल भी बनेंगे, नए नए कपड़े भी मिलेंगे?
हाँ जी, और इंशाअल्लाह हम imran khan को वज़ीर आज़म बनाएंगे। इनका बाप भी नहीं रोक सकता वज़ीर आज़म बनाने से।
नहीं तो मरियम आंटी नहीं अच्छी लगती? इतनी प्यारी तो है वो।
वो कहती पंजियां दी रोटी ते पैंतियां दे रान, पाकिस्तानियों मैं तो चली हां सर्जरी करान।
नहीं तो, नहीं तो सर्जरी करा के वो अच्छी नहीं लगती क्या?
सर्जरी imran khan ने कभी ए, अपनी जिंदगी में एक दफा भी सर्जरी कराई है?
नहीं, वो नेचुरल ब्यूटी, यानी कि सर्जरियों से मुल्क अच्छे नहीं होते, बंदा खुद अच्छा लगता है।
हाँ जी,
एक टाइम था कि आपको कहा जाता था कि आप बर्गर पार्टी हैं, फिर आपने खाई लाठियां, आपने आंसू गैसें झेली, आपने सारा कुछ बर्दाश्त कर लिया, अब आपकी हो रही है गिरफ्तारियां, आप तो बन गए देसी पहलवान। तो इलेक्शन तो हो नहीं रहा, तो किस मिशन पे आप?
इलेक्शन हो रहा है, ये इनके कहने ना कहने से इलेक्शन नहीं रुकेगा और इलेक्शन नाइन्टी डेज के अंदर करवाना सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी है और वो इंशाल्लाह करवाएगा।
तो आप इतने जुल्म क्यों करती हैं मरियम बीबी पे कि उनको आप जेल में बंद करते हैं, फ्राई पान से उनको कपड़े इस्त्री करने पड़ते हैं, वो वॉशरूम उनको धोने पड़ते हैं, क्यों करती हैं इतने जुल्म?
झूठी हमदर्दियां हासिल करने के लिए मासूम बन रही हैं, लेकिन अब कौम बेवकूफ़ नहीं है और ना बनेगी।
कल तक तो ये गोडे गोडे था, आज गिट्टों तक पहुंच चुका है। हाँ, मुझे ऐसे समा लग रहा है जैसे कोई इलेक्शन कंपेन चल रही है, इलेक्शन होने वाले हैं, ऐसा जज्बा है आपके अंदर। इलेक्शन तो कोई नहीं हो रहे।
इलेक्शन हो रहे हैं, इलेक्शन होंगे। क्या इन इनकी गुंडागर्दी की वजह से इलेक्शन रुक जाएंगे? आपका आइन आपको कहता है कि आपने जब असम्बली ख़त्म हुई है उसके तीन महीने के अंदर आपने इलेक्शन कराने हैं। ये आपका कॉन्स्टिट्यूशन के ख़िलाफ़ ये कैसे जा सकते हैं? इन पर आर्टिकल सिक्स लगेगा इंशाल्लाह, सुप्रीम कोर्ट इन पर लगाएगी और इन और इलेक्शन होके रहेंगे और आप ये देखिएगा कि इनका नामो निशान मिटेगा इंशाल्लाह।
P T I वाली खवातीन मरियम बीबी के पीछे क्यों पड़ जाती हैं? वो कहती हैं ये मुझसे जेलस होती हैं, क्यों जेलस होती हैं?
सर हम अल्लाह माफ़ करे, जेलस होने के लिए भी आपने चुनी तो कौन सी खातून चुनी। हमें उनसे बिल्कुल भी जेलस नहीं होते, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इतना मसला है, हम तो बल्कि उनसे इंस्पिरेशन लेते हैं। जैसे वो फ्राइंग पैन से उन्होंने इस्त्री करने का तरीका बताया, हमारी अम्मियाँ जो है हमें नसीहत करती है कि सीखो उनसे कि फ्राइंग पैन से भी इस्त्री कर।
इतने बड़े लीडर की इतनी बड़ी लीडर बेटी, आपने उनसे बाथरूम तक धुलवा दिए, ये कोई मुनासिब बात तो नहीं है ना?
नहीं नहीं सर, बिल्कुल मुनासिब बात नहीं है। हम लोग कंपनसेशन पे ना, हम कहते हैं मरियम बीबी को एक छोड़ के दस सर्जरी कराओ, बस इस मुल्क को छोड़ो और हमारी जान छोड़ो, तो हम उस पर खुश हैं, बस वो जाए हमारी जान छोड़े।
तो फिर आपको लगता है कि इलेक्शन जब भी होंगे तो कप्तान ही जीतेंगे?
इंशाल्लाह। आपको नज़र नहीं आ रहा, इतने कंटेनर लगाए थे और खुदा की कसम आधे घंटे का रास्ता था, ढाई घंटे लगा कर पहुंची हूँ, क्योंकि इन्होंने अंदर तक कंटेनर लगाए हुए हैं, लेकिन फिर भी आवाम पहुंची है। वो यही दिखाती है कि हम सब imran khan के साथ हैं एंड नो मैटर what, आगे कुछ भी हो जाए, लेकिन इंशाल्लाह इंशाल्लाह imran khan ही वज़ीर आज़म बनेगा।
तो मुझे एक बात बताएं ना, ये जो सारा रेंजर्स को लाके खड़ा कर दिया था, जो पुलिस को इतना इतना अरसा लाके खड़ा किया है ज़मान पार्क में, जो ये कंटेनर्स लगाए, इनके पैसे कहाँ से आ रहे हैं आपके पास? तो बात ये है कि पैसा मौजूद है, सिर्फ उनकी जो दिमाग है ना और जो उनका दिल है, उसकी जो नीयत है ना, उसमें खोट है। वो नहीं चाहते कि पाकिस्तान आगे बढ़े, वो पाकिस्तान को पीछे धकेलना चाहते हैं। लेकिन इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की अवाम जो है वो पाकिस्तान को पीछे धकेलने नहीं देगी इन्हें।
नॉर्वे से एक खातून कप्तान की सपोर्ट के लिए आई है, मैंने सुना वहाँ जमहूरियत बहुत अच्छी है।
उन मुल्कों से खान साहब अक्सर जिक्र करते हैं कि स्कैंडिनेवियन जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पे जमहूरियत बहुत अच्छे तरीके से काम कर रही है और हम चाहते हैं कि हमारा मुल्क भी उन्हीं के नक्शे कदम पे चले।
इलेक्शन तो डिले हो गए, हालात नहीं ठीक जी मुल्क के, तो आपको लगता है आप इलेक्शन करवा
जब भी होंगे हम imran khan को ही वोट देंगे। चोरों के साथ नहीं हम खड़े, हम जुल्म का साथ नहीं दे सकते।
इलेक्शनों में ताखीर करना आप समझती हैं कि खौफजदा हो गए वो कप्तान से?
बिल्कुल खौफजदा ही है, और क्या है, ये खौफ के मारे रास्ते बंद किए वैसे सारे इन्होंने।
सर क्या जज्बा है आपका, आपको बड़ी कोशिश कर चुके हैं, मम्मी डैडी तो होते थे किसी ज़माने में आप, अब आप डरते नहीं किसी चीज़ से, वो आप पुलिस को देख के मुस्कुराना शुरू कर देते हैं।
हम सिर्फ अल्लाह से डरते हैं, सिर्फ अल्लाह से डरते हैं। और ये जज्बा सब जब कौम देख रहे हैं आप इकट्ठी हुई है, ये imran khan साहब ने जज्बा दिया इस कौम को। इससे पहले बयालीस इयर्स मेरी एज हो गई है, बयालीस इयर्स के अंदर मैं कभी किसी भी जलसे के अंदर नहीं गया। आज मैं अपने बच्चों के लेकर अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए इस जलसे के अंदर आया हूँ, इसलिए आया हूँ कि imran khan के साथ हैं हम लोग।
आपको डंडे पड़े, पुलिस आपको गिरफ्तार करके ले गई, उन्होंने ख़वातीन का भी लिहाज नहीं किया, आप अभी भी नहीं डरी?
नहीं, हम बिल्कुल नहीं डरेंगे, हम खान के साथ हैं, जब तक है जान हम खान के साथ हैं। इन्होंने बहुत कोशिश की कि अवाम इन तक ना पहुंच पाए, बहुत कंटेनर्स थे, पुलिस की नफरी थी, लेकिन हम फिर भी यहाँ पहुंचे हैं। हम इस मुल्क में तब तक है जब तक खान है, अगर खान नहीं तो हम नहीं।
नहीं तो आपको क्या लगता है कि ये किस चीज़ से खौफजदा है? ये कहते हैं जी कि पाकिस्तान के हालात ठीक नहीं है, हमारे पास पैसे नहीं है, हम इलेक्शन कैसे करवाएं, चार पाँच महीने बाद हालात ठीक हो जाएंगे क्या?
ये सब झूठ बोल रहे क्योंकि ये लोग चोर हैं, इन लोगों के पास और कुछ नहीं है कहने के लिए। जो चोर होता है वो यही सब कहता है क्योंकि इनके पास कोई दलील है ही नहीं देने के लिए। इसीलिए तो imran khan को ये लोग टेररिस्ट बोल रहे हैं, जबकि ये खुद टेररिस्ट है, एजेंट है, ये गोरों के पैर चूमते हैं जाके ये लोग।
नहीं, आप तो सारे तहरीक इंसाफ वाले बड़े बेताब नजर आते हैं कि आज इलेक्शन हो, हम कप्तान को वोट कास्ट करवाएं, उनको दोबारा वज़ीर आज़म बनाएं, तो ये डिले पे डिले होता गया, तो क्या करेंगे आप लोग, कैसे कंट्रोल करेंगे अपने जज्बात?
हम कंट्रोल कर लेंगे क्योंकि हम खान के साथ हैं और खान कहते हैं कि घबराना नहीं है, आपने तहम्मुल से चलना है, पेशेंस के साथ चलना है। हम बहुत दूर से आए हैं और हम खान को सपोर्ट करने आए हैं और हम बार बार आएंगे जब खान हमें कॉल दे।